भगवान श्री कृष्ण जी को Tulsi प्रिय है। Tulsi में 50% कृष्ण तत्व होता है। गहरे हरे रंग के पत्तों वाली Tulsi अर्थात श्यामा Tulsi श्री कृष्ण जी के मारक तत्व का, तो हल्के हरे रंग के पत्तों वाली Tulsi अर्थात गौरी Tulsi श्री कृष्ण जी के तारक तत्व का प्रतीक है। आइए अब देखते हैं Tulsi पत्र का सूक्ष्म चित्र। Tulsi के डंठल द्वारा ब्रह्मांड में विद्यमान निर्गुण अर्थात अति सूक्ष्म विष्णु तत्व ग्रहण होता है। इस विष्णु तत्व का रूपांतर कृष्ण तत्व में होता है और वह डंठल में बहता रहता है। Tulsi की मंजरी द्वारा कृष्ण तत्वात्मक कणों का प्रक्षेपण होता है। Tulsi के डंठल में पत्तों के मूल स्थान पर चैतन्य कार्यरत होता है और उसके वलय वातावरण में प्रक्षेपित होते हैं। यह चैतन्य Tulsi के पत्तों की शिराओं में भी बहता है। इस चैतन्य का मंजरी द्वारा वातावरण में प्रक्षेपण होता है। Tulsi के पत्तों में शक्ति के कण भी विद्यमान रहते हैं। इस सूक्ष्म चित्र से स्पष्ट होता है कि श्री कृष्ण पूजन में Tulsi का उपयोग क्यों करते हैं।